नमस्कार साथियों, हम पिछले वीडियोस में बात कर रहे थे human physiology संबंधित विकारों के बारे में, जिनमें हमने पाचन तंत्र संबंधित, श्वसन संबंधित और परिसंचरण संबंधित विकार पढ़ लिए थे। इस वीडियो में हम बात करेंगे उत्सर्जन संबंधित विकारों के बारे में, यानी excretory system रिलेटेड disorder के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारी एनसीईआरटी के अंदर सबसे पहला विकार जो दे रखा है वो दे रखा है uremia. ये क्या होता है उसको समझने से पहले हमें ये चीज़ समझनी होगी कि हमारी जो किडनियाँ होती हैं वो किडनियाँ काम क्या करती हैं। हमारी जो किडनी होती है उसका मेन फंक्शन होता है ब्लड को फिल्टर करना, लेकिन बहुत बार जो किडनी होती है वो ब्लड को ठीक तरीके से फिल्टर नहीं कर पाती है, यानी अपना काम ठीक ढंग से नहीं कर पाती है, जिसके कारण ब्लड में यूरिया की मात्रा, ब्लड के अंदर जो है वो यूरिया की मात्रा इकट्ठा हो जाती है और इसी केस को अपन बोलते हैं uremia. तो ये जो बीमारी होती है वो बहुत ज़्यादा खतरनाक होती है। क्यों? क्योंकि ये जो होती है वो आगे जाकर कॉज ऑफ renal failure, यानी renal failure का कारण बनती है। तो ऐसे व्यक्तियों में ब्लड को फिल्टर करने की आवश्यकता होती है। तो ब्लड यदि किडनी फिल्टर नहीं कर रही है तो हमें कोई आर्टिफिशियल किडनी यूज करनी होगी। तो हम ऐसे मरीजों के अंदर आर्टिफिशियल किडनी यूज करते हैं, यानी हम एक प्रोसेस होता है जिसका नाम होता है HaemodialysisArtificial यानी रक्त अपोहन। इस प्रोसेस का यूज कर करके हम उस मरीज के ब्लड को फिल्टर करते हैं। तो किस प्रकार करते हैं, किस प्रकार हीमोडायलिसिस की प्रोसेस होती है उसको अपन समझते हैं। हाँ जी, uremia से पीड़ित व्यक्ति के लिए अपन हीमोडायलिसिस प्रोसेस का यूज करते हैं। अच्छा, इसमें होता क्या है वो देखिए। रोगी व्यक्ति की किसी उपयुक्त धमनी से अपन ब्लड को निकालते हैं। हमें करना क्या है, ब्लड को फिल्टर करना है, ठीक है। तो हम क्या क्या करेंगे, उसकी किसी उपयुक्त धमनी से ब्लड को निकाल लेंगे। इस ब्लड में नाइट्रोजन अपशिष्ट होगा, तो ये क्या लिखा है, नाइट्रोजन अपशिष्ट युक्त ब्लड। तो इस ब्लड के अंदर नाइट्रोजन अपशिष्ट मिले हुए हैं, हमें इसको फिल्टर करना है। तो इस ब्लड को धमनी से निकालेंगे और एक ट्यूब से गुजारेंगे। किससे किससे गुजारेंगे, ट्यूब से, जिसका नाम है सेलोफेन ट्यूब।
इस ट्यूब से गुजारने से पहले जो ब्लड हमने धमनी से निकाला है उसके अंदर एक हिपेरिन डाल देंगे। ये हिपेरिन क्या होता है? ये थक्का नहीं बनने देगा, जो ब्लड हमने निकाला है उसका थक्का नहीं बनने देगा, ये थक्का विरोधी होता है। अच्छा, अब इस ब्लड को अपन क्या करेंगे, इस सेलोफेन ट्यूब से होकर गुजारेंगे। इस सेलोफेन ट्यूब के बाहर एक द्रव भरा होगा जिसका नाम होगा, जिसका नाम है अपोहन द्रव। अपोहन द्रव। इस अपोहन द्रव का कॉम्पोजिशन या संगठन हमारे ब्लड के जैसा ही होता है, लेकिन फर्क सिर्फ इस बात का होता है कि इस अपोहन द्रव के अंदर नाइट्रोजन अपशिष्ट नहीं होते हैं। क्या नहीं होते हैं? नाइट्रोजन अपशिष्ट नहीं होते हैं। जबकि ये जो ब्लड इस सेलोफेन ट्यूब के अंदर बह रहा है उसके अंदर नाइट्रोजन अपशिष्ट है। तो ये पूरा जो यंत्र है इसको अपन बोलते हैं अपोहन इकाई, या फिर बोल सकते हैं आर्टिफिशियल किडनी बोल सकते हैं। ठीक है साहब। अच्छा, अब देखिए ये जो सेलोफेन ट्यूब है, इस सेलोफेन ट्यूब की झिल्ली जो है वो चयनात्मक पारगम्य होती है। क्या होती है? चयनात्मक पारगम्य होती है। तो हमने अभी अभी देखा कि इस सेलोफेन ट्यूब के अंदर जो ब्लड बह रहा है उसके अंदर नाइट्रोजन अपशिष्ट है, जबकि इसके बाहर जो अपोहन द्रव है उसके अंदर नाइट्रोजन अपशिष्ट नहीं है। तो ये नाइट्रोजन अपशिष्ट अपनी सांद्रता प्रवणता के अनुसार इस सेलोफेन ट्यूब से अपोहन द्रव में चले जाएंगे। बात समझ में आई? तो हमने क्या क्या कहा कि यहां पर नाइट्रोजन अपशिष्ट की मात्रा ज्यादा है, यहां पर कम है, तो एक सांद्रता प्रवणता प्रवणता का निर्माण होगा और ये जो नाइट्रोजन अपशिष्ट है वो अपनी सांद्रता प्रवणता के अनुसार बाहर की ओर गति करेंगे। ठीक है साहब। अच्छा, अब ये ये जब नाइट्रोजन अपशिष्ट बाहर निकल गए हैं, है ना, तो ये अपना जो ब्लड है वो फिल्टर हो चुका है, क्योंकि जितने भी नाइट्रोजन अपशिष्ट थे वो अपनी प्रवणता के अनुसार बाहर निकल गए। तो अब इस फिल्टर ब्लड को अपन बाहर निकालेंगे और जो रोगी होगा अब तो वो स्वस्थ हो चुका है क्योंकि उसका ब्लड फिल्टर हो चुका है। इस रोगी के अपन जो उपयुक्त सिरा होगी उसमें डाल देंगे, लेकिन सिरा में डालने से पहले अपन ने जो हिपेरिन मिक्स किया है उसका हमें एंटीडोट देना होगा, यानी एंटी हिपेरिन मिलाना होगा। तो अब ये जो ब्लड है वो नाइट्रोजन अपशिष्ट रहित हो चुका है, तो ये नाइट्रोजन अपशिष्ट रहित ब्लड है। तो ये पूरा प्रोसेस हीमोडायलिसिस संबंधित था, जिसमें हमने रोगी व्यक्ति के धमनी से रक्त को निकाला, उसे फिल्टर किया और वापस उसकी सिरा के अंदर डाल दिया। ये जो हीमोडायलिसिस प्रोसेस है वो uremia से पीड़ित व्यक्तियों के लिए एक वरदान साबित हुआ है। इससे काफ़ी रोगी राहत महसूस करते हैं। लेकिन इसकी problem यह है कि हमें उस ब्लड को बार-बार फिल्टर करने की आवश्यकता होती है। तो ये तो problem वाली बात है, बार-बार हॉस्पिटल जाओ, इसको अपने खून को साफ कराओ, फिल्टर कराओ। तो ऐसे व्यक्तियों का एक परमानेंट इलाज क्या हो सकता है? तो renal failure से जूझ रहे व्यक्तियों का परमानेंट इलाज होता है, वो होता है किडनी ट्रांसप्लांट, यानी वृक्क प्रत्यारोपण। तो किडनी ट्रांसप्लांट करके अपन इस समस्या का परमानेंट हल निकाल सकते हैं। लेकिन वृक्क ट्रांसप्लांट यानी किडनी ट्रांसप्लांट करते समय हमें किसी नज़दीकी रिश्तेदार की ही किडनी यूज में लेनी चाहिए। क्यों? क्योंकि जो प्राप्त करता है उसकी, उसका प्रतिरक्षा तंत्र उसको अस्वीकार नहीं करे। यदि वो नज़दीकी व्यक्ति की होगी तो हमारा प्रतिरक्षा तंत्र उसे सहज अस्वीकार नहीं करेगा। तो किडनी ट्रांसप्लांट के समय नज़दीकी रिश्तेदार की किडनी का यूज किया जाता है, ये हमें ध्यान में रखना है। तो ये हमने पहला जो Disorder दे रखा है वो हमने पढ़ लिया है, जिसका नाम था, जिसका नाम था uremia. इसके अलावा दो और Disorder दे रखे हैं Excretory system रिलेटेड, उनको पढ़ते हैं अपन। हाँ जी, आगे हम पढ़ते हैं रीनल कैलकुलाई और ग्लोमेरुलोनेफ्रिटीज के बारे में। ये क्या होते हैं देखिए, रीनल कैलकुलाई का सिंपल सा मतलब है किडनी स्टोन, यानी अपनी किडनी के अंदर जो बनी पथरी है उसको अपन क्या बोलते हैं, रीनल कैलकुलाई बोलते हैं, और ज़्यादा याद नहीं रखना है। इसमें क्या होता है, अघुलनशील जो क्रिस्टलीय लवण के जो पिंड होते हैं लाइक ऑक्सलेट, वो किडनी के अंदर जमा हो जाते हैं, यानी किडनी के अंदर क्या क्या हो जाता है, एक पथरी बन जाती है, किडनी स्टोन या रीनल कैलकुलाई कहते हैं। बस खत्म बात। आगे हम बढ़ते हैं ग्लोमेरुलोनेफ्रिटीज। ये क्या होता है, कुछ नहीं, जो अपने पास ग्लोमेरुलस होता है उसका इन्फ्लेमेशन या शोध, इसको अपन क्या बोलते हैं, ग्लोमेरुलोनेफ्रिटीज। तो ये दो और दे रखी है जिन्हें हमें ध्यान रखना। पहला हमने पढ़ा था uremia पढ़ा था, जिसके अंदर ब्लड के अंदर यूरिया की मात्रा बढ़ जाती है, उसको अपन HaemodialysisArtificial kidney द्वारा फिल्टर करते हैं, उसका पूरा प्रोसेस हमने देख लिया था। फिर हमने पढ़ा था रीनल कैलकुलाई यानी किडनी स्टोन, और फिर हमने पढ़ा था ग्लोमेरुलोनेफ्रिटीज यानी ग्लोमेरुलस के अंदर शोध या इन्फ्लामेशन। अच्छा, एक, एक क्वेश्चन जो बहुत बार पूछा जाता है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के अंदर कि सब, सबसे ज़्यादा जो यूरिया होता है वो कहाँ पाया जाता है, तो सर्वाधिक, सर्वाधिक यूरिया कहाँ पाया जाता है, तो जो सर्वाधिक यूरिया होता है वो यकृत शिरा के अंदर पाया जाता है, और सबसे कम, यूरिया कहाँ पाया जाता है? तो सबसे कम जो यूरिया होता है वो वृक्क शिरा के अंदर पाया जाता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि यकृत शिरा के अंदर, यकृत के अंदर क्या होता है, यूरिया का फॉर्मेशन होता है, इसलिए सर्वाधिक वहां पाया जाता है। और वृक्क शिरा के अंदर क्या होता है, अभी अभी पढ़ा, फिल्ट्रेशन होता है। तो ये चीज हमें याद रखनी है। क्वेश्चन आ जाए तो हमें सीधा याद में ये चीज होनी चाहिए कि यकृत शिरा के अंदर सबसे ज्यादा पाया जाता है और सबसे कम वृक्क शिरा के अंदर पाया जाता है। तो ये हमने excretory system रिलेटेड disorder पढ़ लिए हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।